बहुत स्वागत है जी सारे वद्यारतियां दा ऐस्टेलिया दे जनुरी और फेब्ररी इंटेक देली बहुत वड़े अपडेट ने सो स्टूडेंट बहुत ते आंदे नाल मैं वीना गोईल दियां सारी यां गलना सुनन वीना गोईल जी नुँ छबीस ताइस साल दा एक्सपिरेंस है और अस्टेलिया दा प्रफाइल देख के दास्दन देने के वीजा स्टूडन दो मिलेगा या नहीं सो इनना जादा इनना कोड़े एक्सपिरेंस है और हुन ऑफर लैटर बहुत सारे स्टूडन्स शकायत कर रहे ने की ऑफर लैटर नहीं मिल दी अस्टेलिया दी ऑफर लैटर दा क्राइचस है लेकिन मैं वीना गोईल तो आनू किस तरह आ ओफर लैटर दौन गे ये तो आन किनिया युनिवस्टीज नू डिरेक्ट रिप्रेजेंट कर देने मैं वीना गोईल और बहुत सारे अश्टरादे कंसल्टन्ट होंदेने जिना दा सिद्धा टाय अपने होंदा कॉल्जिस ते युनिवस्टीज ना तो एही फर्क है मैं वीना गोईल बहुत जल्दी थोड करें कित्थे अफलेटर अपलाई करें तुसी कित्थों दौाऊंगे कित्थों जल्दी मिलूगी जीटी के में जल्दी क्लियर हो तुसी के में जल्दी जीटी क्लियर कराऊंगे किड़े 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 डॉकमेंट्स ने ताकि स्टूडेंट इसली जीटी क्लियर कर सके कि तमाम पेलों ते मैं चाहूंगा तुसी पूरी कलारटी दे दिए इदे विच अपनो टाइम मेल रहा है कि बच्चे नो पां चंगी तरह गाइड करिए कि स्टूडेंट जड़ा मिस्गाइड ना होएं क्योंकि जिननी कॉल्स आंदियां शो देखके बहुत मिस्गाइड़ आ रियल्ली आ रॉरीड कि बच्चेंदा की बनोगे स्टेप भाइ स्टेप मैं प्रोसेस दासरीय तो सब्सक्राइब कर देख रहे हैं कि जेड़ा बच्चा इलीजिबल है उदी रिक्वार्मेंट पूरी हो रही है उनने की करना है रिक्वार्मेंट पूरी होई उस अडेको लाई अफर लेटर अपलाई कर नवस्ते स्टेप वन उनने अपने क्वालिफिकेशन डेकुमेंट सनु देते मिन्स स्कैन करके या वाटेवर जो भी पॉसिबिल्टी सुन दिया और डाकुमेंट जेड़े है असी ओधे नाल स्टीटमेंट आप परपस जेड़ा बच्चा लिखके दिन दा है या बच्चे दी मेरी काउंसलर हेल्प कर दी है जिस वी सामनाल है क्योंकि इत्थे बच्चे ने जाना है यूनिवस्टी स्टूडेंट ने जाना है काउंसलर ने नहीं जाना या वीना मैडम ने नहीं जाना यू हाव टू सर्च केड़ी यूनिवस्टी चे जा रहे हो केड़ी जगह जा रहे हो उधी फीस किन्नी है तो अनों फंडिंग को न कर रहे है जग तुसी ग्रेजूइट स्टूडेंट हो तो अड़ा एक्स्पीरि कर दें अफ़ लेटर दे विच कोई यूनिवस्टी 15 दे रही है कोई 20 कोई 25 देज अपां रफली मंद्यां के मिनना लग गया 15 वी दिन जनरली अन एवरेज टाइमर होन ओ बच्चा जेड़ा है एना सोच के बाढ़ जाए कि मेरी ओफ़ लेटर आएगी तो मैं ड़कुमें त्यार करें जिद्धा ही अफ़ लेटर अपलाई होई है सेकिंड स्टेप जेड़ा जीटी दे डेकुमेंट्स ज़ीटी तो डी स्ट्रॉंग डेकुमेंट्स होगे तो अड़ा जड़ा है जीटी डीजेक्ट नहीं होएगी और वीजा रिजेक्शन नहीं होएगा वहन इनकम टेक्स रिटर ना गई ओदे नाल फन्टिंग कोन कर रहे है पेरिंट्स फन्टिंग कर रहे है या स्पॉनसर तो ड़ा ड़ा जांगे हुन एक मिरकुल केस आया कल जिद्धा 11 लाग 11 लाग फादर दी इंकम है 5 लाग मदर दी है 16 लाग फादर जॉब कर रहे है ठीक है हुन इना दा जड़ा लोन लेना बहुत असान है क्योंकि इना देको थी मन्स ओल फंडिंग नहीं है कुछ फंडिंग है 10-12 लाग रुपया शो इना ने किना करना है 30 लाग रेस्ट आफ दा मनी बैंक लोन बैंक भी 15 दिन ले अलंद है उन तो सी देखो बिलकुल नाल दे नाल प्रोसेस चल रहे है इतदर बैंक दा चल रहे है अफल लेटर अपलाई हो गया उन तो सी को के एक जहीड़ी की मेन गल है कि जट तक आफ लेटर नहीं आया बैंक लोन नहीं देगा राइट लेकिन बैंक दे अपने डेक्युमेंट है जेड़े उनानों एक लिस्ट अफदा डेकुमेंट्स चाहिए है इना दी सेलरी सलीप हो गई इना जो भी काम कर रहे है उदे डिटेल्स चाहिए है न कोई बिजली दा बिल को ये बहुत सारे डेकुमेंट्स होंदे जेड़े इनाने बनाने हैं जद्द ही आफ़ा लेटर बैंके नानों लोन संक्षिन कार दा या इना आप शो कर रहे है तेना दे जीटी दे डेकुमेंट्स जड़े तयार होगे क्योंकि कही बारी खली दो चीजा नहीं है जित्थे ओ जॉब कर रहे है फादर उत्थे दा कोई आई कार्ड भी मंगनगे इंप्लायर डेटेल भी मं प्रोसीजर चलेगा ओदे नाल की होगा नाल दी नाल सी जीटी देग्यूमेंट पेश जिद्थे अफल लेटर रहे है जीटी क्लियर होगे फीस पे करती फाइल अमशी चलगे डिले नहीं होंगे स्टेप्स ते विच ते जैन इंटेक दा जड़ा वीजा है वह बहुत इसल आप फालो करंच लेट करोगे तो सकता है जिनना उना दा कोटा है जैना उनाने देता वो दे बार रिजक्शन शुरू हो जानगी देन यू विल नाट ब्लेम तो एनिवन कि सदा वीजा क्यों रिजक्ट होया है रीजन बिंग कि तुसी आप डिले किता है तुसी ए ना सोच कोई भी ओफिस वाला तो नो बार बार फोन करेगा उना देकोल टाइम नहीं है वो तो नो फर्स्ट काउंसलिंग चे तो अड़े पेपर सारे समझा आदे है तुसी केरफुल रहना तुसी अपने डाकुमेंट आप देने है तुसी चार वारी कॉल करोगे मेरे डाकुमेंट आनदा है सार ओफिस तो फोन आएगा लेकिन उना देकोल बच्चे जागा है साड़े कोल बच्चे जागा है तुसी जद आगे फर्स्ट काउंसलिंग चसी समझा आता लिस्ट आफ डेकुमेंट तुसी प्रोवाइड करने है तो थैंक यू सो मच बहुत ही इंपोर्टन इं पर्सनली मिल सकते हों और तुसी इंडिया दे किसे भी हिस्से जो वीना गोईल मैंदे जरीए अपलाई कर सकते हो थैंक यू सो मच थैंक यू